लास्ट पार्ट वेच आप मां ओरड़ी इस अडेंटिटी वारे स्टेडी कर चुके हैं ए एन इस इकोल टू ए प्लस एन माइनस वन इन्टू डी ते इस पार्ट दी वेच आप मां एक्सर साज नूं कम्प्लीटली सॉल्व करन लग्यांगे ते जिन्ना मेरे फ्रेंटिस ने हल तक अपनी लास्ट पार्ट नहीं दिख्या ए वीडियो स्टार्ट कारूंतों पहलना वो पहलना पर्स्ट पार्ट देखलां ताँ के इस इस अडेंटिटी वारे ताँनू थोड़ी जी नौलज होजे ते फर्स्ट प्रॉल्म देथी एक्सेश 5.2 देवेच वेच वेच फाइब पार्ट्स गिवन हैगी ते पहला पार्ट आपने देता होएगा कि फिलेंद ब्लेंक्स करने हैं अपने फर्स्ट पार्ट वेच अपने एल इवल्यू 7 गिवन हैगी ते common difference दे वेल्यू 3 गिवन हैगी ते number of terms दे 8 गिवन है अपने an फाइंड करना मीनिंग कि अपने 8 तरम फाइंड करने हैं ता अथे n दे वेल्यू अपने सर्फ्ट कर देयां a8 a दे वेल्यू अपने फर्स्ट पार्ट वेच 7 गिवन हैगी प्लस N दी वेल्यू 8 सी 8 माइनस 1 ते D दी वेल्यू अपने फर्स्ट पार्ट वेच 3 गिवन है ता पाइंड ए 8 फाइंड करना सॉल्व करके ए बनना 7 प्लस 8 माइनस 1 7 एंटू 3 इस इकोल तो 7 प्लस 21 इस इकोल तो 28 मीनिके फर्स्ट पार्ट वेच ए कोश्चन मारके दा होणा ए 28 देना रेप्लेस होएँ होणा आप अपकर देना सेकंड प्रॉल्म सेकंड प्रॉल्म दे वेच अपनू A दी वेल्यू माइनस 18 गिवन हागी कॉमन डिफरेंस दी वेल्यू पाइंड करने है N दी वेल्यू 10 गे बना तो लास्ट टर्म दे ए एन ना मीनिके 10 टर्म आगी वो अपनू 0 गे बनागी तो आप सारे वेल्यू सब्सुट कर देंगी अपनू N दी वेल्यू ते 10 A 10 इस इकोल टू A दी वेल्यू अपनू ते आप माइनस 18 प्लस N दी वेल्यू अपनू 10 गे बनागी 10 माइनस 1 D दी वेल्यू इडिया वो आपा फाइंड करने हैंगी Is equal to A 10 दी वेल्यू किन्दी गे बनाँ अपनू 0 Is equal to 0 फर्त सवर्वक के बनना माइनस 18 10 माइनस 1 9 इंटू D is equal to 0 9 D इतले से रखके A minus 18 आपा दूसरी साइड लाइने है 18 होएना तो D दी वेल्यू अपनू कोड़ाएने है 18 divided by 9 is equal to 2 था एस पार्ट दी वेच एड़ाई कोशन मारक अगा ये अपना रेप्लेश होएना 2 देना थर्ड पार्ट दी वेच अपनू A दी वेल्यू पता करनी क्या हागेगा तो common difference minus 3 गिवना N दी वेल्यू 18 तो last term दी वेल्यू minus 5 गिवना ता identity बेशारें ज़ाई सब्सूट करके अपा लेखे देंगे A18 is equal to A दी वेल्यू पर find करनी है प्लस N दी वेल्यू 18 गिवनागी 18 minus 1 D दी वेल्यू अपनू minus 3 गिवनागी A 18 दी वेल्यू अपनू किन्नी गिवनागी वह गिवन अपनू minus 5 एथो येना A प्लस 18 दी वेल्यू अपनू 17 into minus 3 येना minus 51 is equal to minus 5 ता येथो A दी वेल्यू अपनू 51 minus 5 is equal to 46 ये कोशन मारक अपना 46 दे नाग रप्लीस होएना ते फोर्थ पार्ट देज़ अपनू N दी वेल्यू पुछेगी है A N दी वेल्यू गिवना है A D वेल्यू गिवना तरेदी वेल्यू अपना ता आपना फिर एदेन्टी पर सब्सूट करदेंगे दी वेल्यू अपने थे 2.5 के बना इस इकोल तो ए एन दी वेल्यू 3.6 के बना ताहिनों फर्दर स्वल्व करके माइनस 18.9 अब आप दूसरी चैट पर यह देंगे ताहिन थे रहे न एन माइनस 1 इन्टू 2.5 इस इकोल तो 3.6 यह उदर एक प्लस था हुए न 18.9 दूने एड करके यह बना 22.5 ताहिन थे रहे न माइनस 1 इस इकोल तो 22.5 ड्वाइड बाइड बाइड 2.5 प्वाइड ना प्वाइड केंसल होए न थे ड्वाइड करके यह बना 9 ताहितों ं दी वैल्यो अपन पूं कर नीए ना 9 यह 1 उदर चला है ना प्लस 1 is equal to 10 एथो n दी वैल्यव अपनो गळाए निया 10 ते लास्ट पार्ट गिवन इत्थे अपनू a दी वैल्यू 3.5 गिवन औ d दी वैल्यू 0 गिवन अ n दी वैल्यू 105 गिवन तापन आ अन पता करना मेनके a 105 अपने पता करना ad value 3.5 गिवन प्लस nd value 105-1 d value 0 गिवन इस इकोल 3.5 प्लस 104 इंटू 0 इस इकोल टू 3.5 ता मीनिंग के इस पार्ट विच एदा आंसर 3.5 रहे ना युदो कॉमान डिफरेंस 0 ता सारी न टर्रम जिदी वैल्यू सेम ही यों दियों दिया सेकंड प्रॉल्म विच आपनू चूजदा क्रेक्ट च्वाइस दो पार्ट गिवन गई फर्स्ट पार्ट विच गया 30 ठर्म अफदा एपी इस एक आपनू एपी गिवन आगी आपने ओधित तीमी टर्म एडियों फाइंड करनी होगी तेहों आपनू इसे देख रहे है साव आपना आंसर कदे भी तुकानी लगोणा जी तुका लगोणा भी याथा सी इते दी चो लगा साथें तोके आंसर नेक्टेव देवर्ची ही ओना ता आपनू एक अडेंट्री पड़ी आपने एएन इस इकोल टू ए प्लस एन माइनस वन एन्टू दी किसे भी एपी बारे क 10, 7, 4 and so on एते डी एदी वैल्यू होगी एदी वैल्यू आपन देख रहे हैं फर्स्स तर्म दी वैल्यू कि नहीं है दास आगी तेजी आपको कॉमन दिफ्रेंस माइन्ट करना होगे हैं वो किसे भी दो कॉंजी के टो टर्म दा डिफ्रेंस आपकर देंगे a2 माइनस a1, 7 माइनस 10 जा a3 माइनस a2, 4 माइनस 7, दोना केसे सेम ही होना, एक नगा माइनस 3 वोण आपको है यह दी तीमी तर्म पता करनेंगी, मतलुके 30 तर्म पता करनेंगी ताँ e 30 दी वैल्यू किन ही होई निया, a दी वैल्यू आपको अपको है 10, प्लस n-1, n दी वैल्यू आपको है 30 माइनस 1 D दी वैल्यू अपने कोड़ है मैनिस 3 परदर सोलो करके ये 10 एजट रहे हैना 30 माइनस 1 29 29 इंटू माइनस 3 याना माइनस 87 सोलो करके ये वानना माइनस 77 ता आपके थर्टी तर्म किड़ी है दी वो गया माइनस 77 नेक्स्ट आपने सेकंड पार्ट वेरी सिमलर अगा तो थी बाला आप ट्राई करो इस तो बाद इस वीडियो ज़दा सिलीशन दिख्टो ये थे आपनू A D वैल्यू किन्नी गिवन आगी माइनस 3 ते D दी वैल्यू फाइंड करन दे लिए अपने ये थे तो शॉल्व कर दे हैं माइनस 1 वै 2 माइनस ओफ फस्टर माइनस 3 याँना माइनस 1 वै 2 प्लस 3 सॉल्व कर के वढ़ना 5 वै 2 कॉमन डिफ्रेंस दी वैल्यू आने हैं 5 वै 2 अपने इधी 11 तरम पता करने हैं सिमिलर जिगल लागी ए ये नेगट तो श्राड़को पोस्टोव वाल जारें लागी ता आज आज आपा तुक्का भी लिखोणा का ता डेफिनेटी जिगल लागी जिए पोस्टोव जारें ता 11 वी तरम ता इधी पोस्टिव यो निया सीधे रीधा पस्दी नगलेक्ट राशा दे और आपा तुक्का भी लिखोणा ता आपा आपा अचिने सालू करनेगी ता अ एए एंधी वैल्यू आपा एंधी 11 मी टरम पता करनेगी एडी वैल्यू माइनस 3 या प्लस एंधी वैल्यू 11 माइनस 1 इन्टू 5 वैटू इस इकोल डू माइनस 3 प्लस 11 मैनस 1 गिना हो गया 10 इन्टू 5 वैटू सालू करके यह आगया 5 इन्टू 5 25 माइनस 3 प्लस 25 इस इकोल डू 22 ता यह यहां आंसर आगया बी ओप्शन पक्की अपा पड़ांगे नेक्स्ट पार्ट देविट जे वीडियो पसांदाई हुए ता आपने प्रेनेशनाल सेयर कोरो सुब्स्क्राइब करो ति लाइक करो THANKS FOR WATCHING